दोस्तों, सबसे पहले हम इस मॉडल की बात करते हैं, जो कि आप देख रहे हो सुपर पावर मॉडल लिखा हुआ है इस पे। दोस्तों, ये मॉडल जो है लगाने में भी इजी है, लेकिन जितना लगाने में इजी है उतना ही ये हमें नुकसानदायक है। इसका लगाने का प्रोसेस सिंपल सा है। आपने, आप इलेक्ट्रिशियन भाइयों ने बहुत ही ये वाले मॉडल लगाए होंगे। Crt tv में ज़्यादातर ये वाला मॉडल लगता है और एलइडी टीवी में भी बाजी बाजी जो हमारे नए इलेक्ट्रिशियन भाई हैं वो इस मॉडल को लगा देते हैं। लगा तो देते हैं दोस्तों, लेकिन वो इस मॉडल को लगाने के बाद हमारा पूरा सेट डैमेज हो जाता है, हमारा मदरबोर्ड पूरी तरीके से ख़त्म हो जाता है और मदरबोर्ड के साथ साथ दोस्तों पैनल को भी ये मॉड्यूल ख़त्म कर देता है। क्यों ख़त्म करता है मैं वो भी इस वीडियो में आपको बताता हूँ। आप देख पा रहे हो इसके बैक साइड में एक प्रीसेट लगा हुआ है जिसका नंबर 502 है। ये प्रीसेट दोस्तों जैसे ही ये स्टार्टिंग में तो चल जाता है कुछ दिन तक, और कुछ दिन के बाद क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। कुछ दिन के बाद दोस्तों इस प्रीसेट की वैल्यू शिफ्ट हो जाती है और वैल्यू शिफ्ट होते के साथ ही ये हमें ओवर वोल्टेज आउटपुट करता है। मान लो कोई हमारी पावर सप्लाई 12 वोल्ट की है और उस पर हमें अचानक 25 वोल्टेज पहुंच जाए तो आप जान सकते हो क्या होगा। कार्ड की आईसी भी ख़त्म होगी और साथ साथ में हमारा पैनल भी ख़त्म होगा। Crt tv में भी वही कंडीशन है दोस्तों। हमारी 110 की वोल्टेज की सप्लाई ये आउटपुट आसानी से करता है, लेकिन कुछ समय चलने के बाद ये Crt tv में भी वही प्रॉब्लम करता है और Crt tv में भी हमें बहुत परेशानियों का सामना करना पड़ता है। तो दोस्तों मैं इस मॉडल को बिल्कुल ही रिकमेंडेड नहीं करूंगा। अगर जो कोई पावर सप्लाई रिपेयर करने में दिक्कत होती है तो वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़रूर दबाएं, क्योंकि मैं पावर सप्लाई से रिलेटेड वीडियो अपने चैनल पे अक्सर डालता रहूँगा। दोस्तों अगर जो आप मुझे कमेंट करेंगे और लाइक करेंगे, मुझे अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा, तो मैं एक से एक बेस्ट पावर सप्लाई की वीडियो आपको अपने चैनल पर देखने को मिलेंगी। तो हम दोस्तों इसी के साथ साथ नेक्स्ट मॉड्यूल की बात करते हैं।
नेक्स्ट मॉड्यूल जो है, नेक्स्ट मॉड्यूल जो है ये आप देख सकते हो, ये वाला नेक्स्ट मॉड्यूल है जो कि पाँच से चौबीस, आपने नाम भी सुना होगा ये वाला मॉड्यूल और देखा भी होगा।
ये अक्सर आपको एलइडी टीवी में का ही मॉड्यूल है, अक्सर Crt tv में आपको देखने को नहीं मिलेगा, ये एलइडी टीवी में ही मॉड्यूल देखने को मिलेगा। दोस्तों इसमें क्या है मैं आपको बताता हूँ। इसमें ये हमारा लग तो जाता है, लेकिन लगने के बाद क्या होता है, इसमें ऑप्टो कपलर की दो वायर निकाल के हम आउटपुट के कार्ड के ऑप्टो कपलर पे हम कनेक्ट कर देते हैं। और दो वायर जो होती हैं हमें वही नॉर्मल मॉड्यूल की तरह, इस वाले मॉड्यूल की तरह हमें यूज करनी होती हैं। तो दोस्तों ये भी मॉडल इसमें अगर हम इसको सीधे डायरेक्ट लगाएंगे, ऑप्टो कपलर की आउटपुट की पिन नहीं उस आउटपुट में नहीं देंगे, अगर हम इसको डायरेक्ट यूज करेंगे तो इसमें भी वही कंडीशन होगी। इसमें भी दोस्तों आप देख सकते हो प्रीसेट लगा हुआ है और जैसे ही प्रीसेट की वैल्यू शिफ्ट होगी इसमें भी हमारे ओवर वोल्टेज हो जाएंगे। तो कुछ इलेक्ट्रिशियन भाई क्या करते हैं, इसकी आउट इसका कपलर की पिनों को बाहर कर लेते हैं और हमारा कार्ड जो होता है उसमें वो दो वायर आउट वाली लेते हैं और इस पर कनेक्ट कर देते हैं। तो दोस्तों ये भी हमें ज़्यादा खास मॉड्यूल नहीं लगा, इसमें भी हमें प्रॉब्लम देखने को मिलती है। इसके भी दोस्तों हाई एम्पियर होते हैं। तो दोस्तों ये भी कुछ हद तक ठीक नहीं है मॉड्यूल, मैं इसको भी रिकमेंडेड नहीं करता हूँ। और दोस्तों अब हम चलते हैं नेक्स्ट मॉड्यूल पे। सबसे तीसरे नंबर पे मॉड्यूल ये वाला आता है दोस्तों, चौबीस से बारह C zero nine one nine zero one के नाम से मॉड्यूल आपको देखने को मिलेगा। दोस्तों ये पावर सप्लाई के मॉड्यूल हैं, चौबीस से बारह वोल्ट की पावर सप्लाई में ये हमें मॉड्यूल आसानी से लग जाता है। इसके रिजल्ट की बात करूं दोस्तों, इसकी रिजल्ट
करूं दोस्तों इसके रिजल्ट की बात करूं दोस्तों, ये हमें 24 से 50 इंची तक आसानी से हम इसको लगा सकते हैं। 24 से 50 इंची तक हम इसको आसानी से लगा सकते हैं। और लगाने का प्रोसेस दोस्तों इसका थोड़ा सा अलग है। अगर जो हम दोस्तों इसको 12 वोल्ट पे लगाना चाहते हैं, 12 वोल्ट की सप्लाई पे, अगर जो आउटपुट पे हमें कार्ड में 12 वोल्ट की आउटपुट सप्लाई है, तो इसका लगाने का दोस्तों थोड़ा सा तरीका अलग है। आप देख सकते हो दोस्तों यहाँ पे दो रेजिस्टेंस लगी हुई हैं। इन रेजिस्टेंसों को दोस्तों आपको शिफ्ट करना होगा। मेरे चैनल पे एक और वीडियो है इसकी लग इसकी, तो आप उस वीडियो को देख के आप ये वाली रेजिस्टेंस शिफ्ट करके बारह पे कनेक्ट कर सकते हैं। इस समय आप देख सकते हो, इस समय आप देख सकते हो ये हमारा बारह पे कनेक्ट है, बारह आउटपुट की सप्लाई पे कनेक्ट है।
और 24 वोल्ट पे चलाने के लिए जैसे कि हमारे कॉम्बो बोर्ड है, वीडियोकॉन सेंसुई, उनमें 24 वोल्ट की सप्लाई मिलती है। तो उस पर चलाने के लिए दोस्तों ये वाली रेजिस्टेंस हमें यहाँ लगानी होगी और ये वाली हमें रेजिस्टेंस यहाँ लगानी होगी, तो ये हमें आउटपुट में 24 वोल्टेज करेगा। दोस्तों इसका रिजल्ट काफ़ी अच्छा है और आसानी से लग जाता है, लेकिन थोड़ी सी इसमें स्विचिंग की दिक्कत आती है। इलेक्ट्रिशियन भाई को इसमें स्विचिंग की दिक्कत आती है। इसमें दोस्तों क्या है मैं आपको बताता हूँ। अगर जो हमारे मदरबोर्ड में आउट में आउटपुट में दिक्कत है, कपलर के तरफ दिक्कत है, इधर 431 ट्रांजिस्टर के तरफ कोई प्रॉब्लम है, हमारी पावर सप्लाई में प्रॉब्लम आ रही है या किसी कोई हमारी एलइडी टीवी लोड नहीं उठा रही है, तो हम इसको आसानी से इसमें लगा सकते हैं। और इसका रिजल्ट भी काफ़ी अच्छा है और चलने में भी ये हमारा बेस्ट है। तो अब दोस्तों हम नेक्स्ट मॉड्यूल की तरफ चलते हैं और नेक्स्ट मॉड्यूल कौन सा है हम आपको बताते हैं। नेक्स्ट मॉड्यूल जो है हमारा ये वाला नेक्स्ट मॉड्यूल ये है हमारा, जो कि देखने में नॉर्मल सा मॉड्यूल है दोस्तों, लेकिन इसका रिजल्ट हमें काफ़ी हद तक बेस्ट लगा। हम इसको आसानी से अपने एलइडी टीवी में आसानी से इंस्टॉल कर सकते हैं। 24 से 32 तक आसानी से ये मॉड्यूल हमें लग जाता है, लेकिन ये सिंगल कपलर के लिए ही हमें मॉड्यूल हैं और ये हमें छोटी से छोटी सप्लाई में आसानी से लग जाता है। जिसमें 12 वोल्ट की सप्लाई हो वो इसमें आसानी से हमें लगा सकते हैं। इसके लगाने का प्रोसेस दोस्तों आप यूट्यूब पे और मेरे चैनल पे भी, भी इसकी वीडियो अवेलेबल हैं, तो आप इसको भी आसानी से लगा सकते हो। इसमें कोई आउटपुट का कोई चक्कर नहीं आता, ओवर वोल्टेज का कोई चक्कर नहीं आता। आप देख सकते हो इसमें किसी प्रकार का प्रीसेट नहीं दिया हुआ है। प्रीसेट वाले अक्सर मॉड्यूल हमें धोखा देते हैं और हमारे मदरबोर्ड को डैमेज कर देते हैं। तो दोस्तों मैं रिकमेंडेड करूंगा इस वाले मॉड्यूल को आप अपने एलइडी टीवी में लगाएं और टेंशन फ्री हो जाएं। ये अगर जो आपको 24 वोल्ट की सप्लाई आउटपुट लेनी है या 50 इंची का सेट है तो मैं इस वाले मॉड्यूल को लगाने के लिए रिकमेंडेड करूंगा। इसमें भी हमारा कोई प्रीसेट नहीं है और लगाने में भी बहुत आसान है। थोड़ी सी स्विचिंग की दिक्कत आती है, वो मेरे आप चैनल पे देख सकते हैं स्विचिंग की प्रॉब्लम किसकी वजह से आती है। अगर हमारे इलेक्ट्रिशियन भाई हमें कोई ओपनिंग देना चाहते हैं तो वो हमें कमेंट में बता सकते हैं कि कौन सा मॉड्यूल आपको लगाने में बेस्ट लगता है, तो आप हमें कमेंट में ज़रूर बता सकते हैं।
और या फिर मार्केट में कोई न्यू मॉडल है वो भी हमें कमेंट में आप बता सकते हैं, या नए मॉडल के किसी मॉडल के बारे में आप हमसे जानकारी चाहते हैं तो वो भी हमें कमेंट में आप इलेक्ट्रिशियन भाई बता सकते हैं। तो दोस्तों यहीं तक थी, थी मेरी वीडियो। अगर जो दोस्तों मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें। दोस्तों मैं पावर सप्लाई के ऊपर अक्सर वीडियो आपके इस चैनल पे लाता रहूँगा और डालता रहूँगा। तो दोस्तों धन्यवाद।